हेलो दोस्तों, Cooking with Mamta में मैं आज आपके लिए होली की स्पेशल रेसिपी जिसके बिना होली अधूरी लगती है। जी हाँ, आज मैं आपके साथ ठंडाई की रेसिपी शेयर करूँगी और वो भी दो तरीके से। एक तो मैं ठंडाई का पाउडर बनाऊँगी और दूसरा ठंडाई का syrup. ये instantthandai है और बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने इसे बनाया है और इस ठंडाई को आप काफ़ी समय के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने यहाँ पर पैन को अच्छे से गर्म कर लिया है और फिर गैस के फ्लेम को बंद कर दिया है। और अब हम इसमें वन टेबल स्पून सौंफ, सात से आठ छोटी इलायची, एक इंच दालचीनी, वन फोर्थ पीस जायफल ले रहे हैं और इसमें हम वन टीस्पून काली मिर्च डाल रहे हैं। यहाँ पर सूखी गुलाब की पंखुड़ियाँ ले रहे हैं। इन सबको हम हल्का सा गर्म कर लेंगे जिससे कि इनको पीसने में आसानी हो। ये अब गर्म हो चुके हैं। अब हमने यहाँ पर फिर से एक बार पैन को गर्म किया है और गैस को बंद कर दिया है। अब हम इसमें आधा कप बादाम, वन थर्ड कप काजू, वन फोर्थ कप पिस्ता और यहाँ पर हम वन टेबल स्पून पोस्ता ले रहे हैं, जिसको कि खसखस भी कहते हैं या पॉपी सीड कहते हैं। इन सबको भी हम इसमें हल्का सा बस ड्राई रोस्ट करेंगे। आप ध्यान दीजिएगा कि हमने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर रखा है। इन दोनों चीज़ों को मैं यहाँ पर अलग-अलग पीस कर पाउडर बनाऊंगी। आप अगर चाहेंगे तो एक साथ भी पीस कर पाउडर बना सकते हैं, पर मैं यहाँ पर अलग पीस रही हूँ। इसकी वजह ये है कि मैं यहाँ पर मसाले को जब पीसूँगी और उनके जो रेसे होंगे उनको छान कर अलग कर लूँगी और ड्राई फ्रूट्स को मैं अलग पीस कर उनके साथ इन्हें मिक्स कर दूँगी। पहले हम यहाँ पर मसाले को पीसेंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर ग्राइंडिंग जार लिया है, उसमें हम इनको डाल देंगे और पीस कर पाउडर बनाएंगे। मसाले को हमने पीस लिया है और ये आप देख सकते हैं इनके छिलके ये थोड़े रेशेदार हैं, इसकी वजह से हम इन्हें छान लेंगे जिससे कि हमें एकदम फाइन पाउडर यहाँ पर मिल जाए। अब हम ड्राई फ्रूट्स को पीस कर पाउडर बनाएंगे। उसके लिए हमने इनको जार में डाल दिया है और अब हम इन्हें पीस कर पाउडर बनाएंगे। ड्राई फ्रूट्स भी यहाँ पर अब पीस चुका है, ये देखिए, इन्हें हमें छानने की ज़रूरत नहीं है, हम ऐसे ही यूज़ करेंगे। अब हमने यहाँ पर एक बड़ा बोल लिया है और इसमें हमने जो ड्राई फ्रूट्स को पीसा था उसे हम इसमें डाल देंगे और साथ ही साथ हमने जो मसाले को पीस कर पाउडर बनाया था उन मसाले को भी हम इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ठंडाई का पाउडर यहाँ पर अब तैयार हो चुका है। तो अब हम इसे एक एयर टाइट डिब्बे में भर कर रख देंगे। अब हम ठंडाई का syrup बनाएंगे। उसके लिए हमने यहाँ पर एक पैन लिया है और उसमें हम वन कप शक्कर ले रहे हैं। जितना हम शक्कर लेंगे उतना ही हम यहाँ पर पानी लेंगे, तो उस हिसाब से हम यहाँ पर वन कप पानी ले रहे हैं और इन पानी और शक्कर को हम अच्छे से घुलने देंगे। चीनी पानी में अच्छे से घुलने लगी है तो अब हम इसमें ये हमने कुछ केसर के धागे ले रखे हैं, उन्हें हम इसमें डाल देंगे। केसर का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा लगता है। अगर आप केसर अवॉइड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर केसर के साथ साथ थोड़ा सा येलो फूड कलर भी इसमें डाल रही हूँ। ठंडई का कलर चूँकि पीला होता है, इसलिए मैं यहाँ पर इन दोनों चीज़ों को डाल रही हूँ। चीनी पानी में अच्छे से पक चुकी है तो अब हम इसमें हमने जो ये ठंडे का पाउडर तैयार किया था, उसे हम इसमें डाल देंगे और एक से दो उबाल आने के बाद हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। जैसे ही इसमें थोड़ा सा चिपचिपापन आएगा, हमें उतना ही इन्हें पकाना है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और जब ये ठंडे होंगे तो ये और भी थिक हो जाएँगे। हमने इन syrup को एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है और जब ये थोड़े ठंडे हो जाएँ तो फिर हम इसमें ये हाफ़ टी स्पून गुलाब जल डाल रहे हैं। इन गुलाब जल को डालकर हम इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे और जब ये ठंडे हो जाएँगे तो फिर हम इन्हें एक बॉटल में या डिब्बे में भरकर स्टोर कर लेंगे। thandai powder और ठंडई का syrup दोनों यहाँ पर अब तैयार हो चुका है। इन पाउडर और syrup से हम thandai कैसे बनाएँगे, ये मैं आपको बनाकर बताती हूँ। पहले हम यहाँ पर thandai powder से thandai को बनाएँगे। उसके लिए हमने यहाँ पर मिक्सर का जार लिया हुआ है और इसमें हम ये एक गिलास दूध डाल रहे हैं और अपनी मिठास के हिसाब से हम यहाँ पर शक्कर डालेंगे। यहाँ पर मैं एक चम्मच शक्कर डाल रही हूँ और फिर हमने जो ठंडे का पाउडर तैयार किया है, उन thandai powder को हम यहाँ पर दो चम्मच डाल देंगे और यहाँ पर हमने कुछ केसर के धागे लिए हैं। अगर आपके पास केसर नहीं है तो आप यहाँ पर थोड़ा सा येलो फूड कलर भी डाल सकते हैं और इन सबको हम इसमें डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। thandai powder से हमने शेक को तैयार कर लिया है। अब हम इसे ग्लास में डाल देंगे और इनकी गार्निशिंग के लिए हमने यहाँ पर कुछ कटे हुए मेवे और फ्रेश गुलाब की पंखुड़ी ली है। अब हम वापस से एक गिलास ठंडा दूध ले रहे हैं और इसमें हमने जो ठंडे का syrup तैयार किया था, दो चम्मच हम उन syrup को डालकर इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इन thandai को ग्लास में डाल देंगे और इनकी गार्निशिंग भी हम कटे हुए मेवे और फ्रेश गुलाब की पंखुड़ी से कर देंगे। आप इन दोनों तरीके से इन thandai को बनाइए और इन्हें आप ठंडे जगह पर रख कर लंबे समय के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। दोस्तों, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।